इस वीडियो में हम करने वाले हैं heads and formation date of all Indian security agency, और सब कुछ इसमें एकदम अपडेटेड है और सभी एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं। डीजी ऑफ सीआईएसएफ कौन है, बीएसएफ कौन है, या फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है, इस तरह के क्वेश्चंस पूछते रहते हैं। तो इसलिए हम इनको देखने वाले हैं और साथ ही साथ हम उनसे रिलेटेड कुछ स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी देखेंगे जो एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट हम स्टार्ट करेंगे minister of defence of India, India का डिफेंस मिनिस्टर, इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर हैं Rajnath Singh और first defence minister of India थे Baldev Singh Chokkar. ये भी पूछ लेते हैं एग्जाम में काफ़ी बार। National Security Advisor हैं हमारे Ajit Doval और इसको फॉर्म किया गया था November 1999 में। Chief of Defence Staff, ये पोस्ट स्टार्ट हुई थी 24 December 2019 से और इसका टेन्योर है थ्री इयर्स या फिर 65 इयर्स की एज, जो भी पहले हो जाए। और हमारे Chief of Defence Staff हैं Gen Bipin Rawat और ये फर्स्ट हमारे Chief of Defence Staff हैं, very important. Chief of naval staff हैं Admiral Karambir Singh और Navy Day हम मनाते हैं 4 December को। Chief of the army staff ये हमारे मनोज मुकुंद नरावने और Army Day हम मनाते हैं 15 January को। Chief of the air staff ये हैं हमारे air marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria और Air Force Day हम मनाते हैं 8 October को। Indian Cost Guard के डीजी ये हैं के नटराजन और इसको फॉर्म किया गया था 19 August 1978। Director general of Assam rifles ये हैं Sukhdeep Sangwan और इसके Headquarters हैं Shillong. बाकी सभी के न्यू दिल्ली में होते हैं, सिर्फ ये ही एक्सेप्शन है, इसके Headquarters हैं Shillong में। और असम राइफल्स का डे हम मनाते हैं 24 March को। DG of CISF central industrial security force ये हैं Subodh Kumar Jaiswal और इसको फॉर्म किया गया था 10 मार्च 1969 और इसी दिन हम मनाते हैं सीआईएसएफ का डे। फॉर्म मतलब उसी दिन मनाते हैं हम उसका डे, राइट। तो सीआईएसएफ को फॉर्म किया गया था 10 मार्च 1969 और इसी दिन हम मनाते हैं CISF day. DG of BSF border security force ये हैं Rakesh Asthana और इसको फॉर्म किया गया था 1 December 1965 और इसी दिन मनाते हैं BSF day. DG of CRPF central reserve police force ये हैं एपी महेश्वरी और इसको फॉर्म किया गया था 27 जुलाई 1939 और 27 जुलाई को हम मनाते हैं CRPF day. Director general of ITBP Indo Tibetan border police ये हैं एसएस देसवाल और इसको फॉर्म किया गया था 24 अक्टूबर 1962, इसी दिन हम मनाते हैं ITBP day, very important. DG of SSB Sashastra Seema Bal, ये एसएसबी सर्विस सिलेक्शन बोर्ड नहीं है, एक हमारी एसएसबी है CAPF central arm police force Sashastra Seema Bal और एसएसबी के डीजी हैं कुमार राजेश चंद्र और इसको फॉर्म किया गया था 20 दिसंबर 1963 और इसी दिन हम मनाते हैं SSB day 20 December, right. DG of NSG national security guard ये हैं सुरजीत सिंह देसवाल।
और इसको फॉर्म किया गया था 22 सितंबर 1986। Director of the intelligence bureau IB, IB के डायरेक्टर हैं अरविंद कुमार और इसको फॉर्म किया गया था 1947 में और इसके फर्स्ट डायरेक्टर थे TG Sanjeev Pillai, very important. चलिए अब इंडिया के इंटरनेशनल बॉर्डर्स देख लेते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बन जाते हैं सभी एग्जाम्स में। तो इंडिया के बॉर्डर्स को हम एक ट्रिक से याद रख सकते हैं। बचपन में एमबीए किया, राइट, तो इंडिया की लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बाउंड्री है बांग्लादेश के साथ, right, very important. So Bangladesh के साथ हम शेयर करते हैं 4096 किलोमीटर की बाउंड्री और इसको गार्ड कौन करता है? इसको गार्ड करती है हमारी बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। ये भी पूछ लेते हैं कौन सी बाउंड्री को कौन सी फोर्स गार्ड करती है, तो बांग्लादेश और पाकिस्तान की बाउंड्री को हमारी बीएसएफ गार्ड करती है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, राइट। और पाकिस्तान के साथ हमारी बाउंड्री है 3310 किलोमीटर और पाकिस्तान के साथ गुजरात स्टेट जो है इंडिया का वो सबसे लंबी बाउंड्री शेयर करता है, वेरी इंपॉर्टेंट। और नेपाल के साथ हमारी बाउंड्री है 1752 किलोमीटर और इसको गार्ड करती है एसएसबी, सशस्त्र सीमा बल। भूटान के साथ हमारी बाउंड्री है 578 किलोमीटर और इसको गार्ड करती है एसएसबी, राइट। चाइना के साथ हमारी बाउंड्री है 3488 किलोमीटर और इसको गार्ड करती है ITBP, Indo Tibetan border police. Myanmar के साथ हमारी बाउंड्री है 1458 किलोमीटर और इसको गार्ड करती है Assam Rifles and the Indian Army, right. Afghanistan के साथ हमारी बाउंड्री है 106 किलोमीटर, लेकिन ये है पीओके के अंदर। पीओके मतलब पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, राइट। तो वो कश्मीर का पार्ट अभी पाकिस्तान के अंदर है, इसलिए हम कोई डायरेक्ट बाउंड्री शेयर नहीं करते हैं, लेकिन ऑफिशियली हमारी बाउंड्री है अफगानिस्तान के साथ, राइट। ऑफिशियली हमारी बाउंड्री है 7 कंट्रीज के साथ, राइट। और सबसे कम बाउंड्री है अफगानिस्तान के साथ और सबसे बड़ी बाउंड्री है बांग्लादेश के साथ। तो अफगानिस्तान पीओके के अंडर आता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, इसलिए वहां पर कोई भी इंडियन फोर्सेज नहीं है जो उसको गार्ड कर रही है, क्योंकि वो पाकिस्तान के कंट्रोल में है अभी, राइट। इंडिया की किस नेबरिंग कंट्री को कौन सी फोर्स गार्ड करती है, इसको आप कैसे याद रख सकते हो? काफ़ी सिंपल है। जो कंट्रीज 1947 में पार्टीशन के बाद इंडिया से अलग हुई थी उनको गार्ड करती है बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। और जिन कंट्रीज के साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशंस हैं, जहां पर कभी वॉर नहीं होती, शांति के साथ रहते हैं, नेपाल एंड भूटान, उनको गार्ड करती है एसएसबी, सशस्त्र सीमा बल, राइट। और चाइना वाला तो कोई भूल ही नहीं सकता, ITBP, Indo Tibetan border police, right. Tibet के नाम से ही आप समझ सकते हो, राइट। पहले वहां पर तिब्बत था, अब चाइना ने उसको कंट्रोल में ले लिया है, राइट। और बचा म्यांमार, क्योंकि म्यांमार बॉर्डर पर काफ़ी सेपरेटिस्ट ग्रुप हैं जो इंडिया एंड म्यांमार दोनों को प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, इसीलिए यहाँ पर Assam Rifles and Indian Army guard करती हैं, राइट। तो म्यांमार का हो जाएगा Assam Rifles and the Indian Army. That's it for the day friends, thank you for watching. जय हिंद।